सब्सक्राइब कर देख लिए अपने आल इंडिया रैंक और उसके बेसिस पर आपको थोड़ा बात आइडिया होगा कि आपका एड्मिशन होगा या नहीं होगा या आप बॉर्डर लाइन पर हैं या पी कहां पर हैं और सबसे पहले में महारास्त्रेश्रेट में लास्ट येर का कुट अपथ बताता हूं जो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं लास्ट येar का करते हैं जो जरनेरल का कुट उप ता हो मांस था 559 और आपको और बी किलियर हो जाएगा कि क्या कट आफ जाने वाला है तो जनरल केटेगरी का लास्ट यह का कट आफ था 559 और एसमेल नमबर था 3115 और ओल इंडिया रेंग था 43,285 यह था लास्ट यह का जनरल केटेगर कट आफ और यह मैं जो भी इंफर्मिशन बता रहा हूं आप इसको महा सेटी वेबसाइट से आप कन्फर्म कर सकते हैं और ओबीसी का जो कट आफ था 556 मार्ट था और एसमेल नमबर ता 3250 ऑल इंडिया रहेंग था 44,800 जब्रोफ का कट आफ था 557 मार्ट था 3190 अडिया रहेंग था 4 4724 ऐसी NT1 का जो cutoff था वो था 488 माक्स and SML नमबर था 7141 and All India रहेंग था 93,000 and NT2 का जो cutoff था वो था 553 माक्स SML नमबर था 3401 All India रहेंग था 47,000 NT3 का था 555 माक्स All India रहेंग था 45,000 SML नमबर था 3360 and ST का जो cutoff था वो था 460 and All India रहेंग था 1,17,000 and SML नमबर था 8,700 जबकि ST का cutoff था 288 माक्स SML नमबर था 19,728 and All India रहेंग था 3,42,000 Defense quota में D1 का टेगरी का cutoff था 488 माक्स and SML नमबर था 7,181 and All India रहेंग था 93,600 and Defense quota था D2 का जो cutoff था 502 माक्स and SML नमबर था 6,347 All India रहेंग 82,000 and D3 का टेगरी का cutoff 493 SML नमबर 6,886 All India रहेंग था All India रहेंग था 89,400 and 2nd का टेगरी इस MKB रहेंग था महरास्टा करनाट का बॉर्टम इसका cutoff था last year का 500 माक्स and SML नमबर था 6,449 All India रहेंग था 83,650 and then PWD PWD का cutoff था last year 100 माक्स and SML नमबर था 37,000 All India रहेंग 9,000 and orphan category का cutoff था last year 149 माक्स and SML नमबर था 31,000 and All India रहेंग था 7,18,000 वो अभी देखते हैं कि इस साल का क्या expected cutoff होने वाला है कोई भी जो भी expected cutoff होता है कई सारे factor पर depend करता है जैसे कि number of student कितने appear हुए तो महाराश्य स्टेट में इस साल पिछली साल से मतलब पिछली साल और 150,000 student अपियर होते हैं इस साल उससे जादा हुए है और number of student जो qualify किये मतलब eligible हुए है वो भी काफी जादा है and कोई भी नया college introduced नहीं हुआ है इस साल महाराश्य स्टेट में अभी तक और all India rank के basis पे भी हम बता सकते हैं क्या जाए कर टॉफ हो तो last year मैं इसक्रीन पे result दिखा रहा हूँ इसमें last year 597 marks पे that is 8800 का almost all India rank जो है वो increase हुआ है तो इसके basis पे आप कोई भी पता सकता है कि last year से तो cut off काफी जादा जाने वाल है क्योंकि 8000 rank कुछ होता है क्योंकि एक-एक seat के लिए अगर आप देखेंगे तो एक-एक मार्क से कितनी सारी rank उपर नीचे हो जाते है पर यहाँ पर 88,000 का मतलब last year के compare में all India rank जो है वो increase हुआ है तो इस साल मेरे हिसाब से जो cut off रहेगा expected रहेगा वो 570 के नीचे नहीं आने वाला है open category का तो अगर आप general category से हैं आप का मार्स 570 से नीचे है तो आपको MBBS government medical college में मिलने के chance almost नहीं है आप या तो कोई different अगर BDS वज़ेरा में try करेंगे तो फिर आप wait कर सकते हैं otherwise आप अपनी need की preparation स्टार्ट कर सकते हैं और उसके उपर है जो भी 570, 575 यह borderline की student हो side by side अपना जैसे कि मैंने आपको एक result दे दिया 597 marks पे क्या था और भी जैसे 611 marks पे last year जो all India rank था वो था 16,000 और इस साल है 22,667 कहां all India rank था 16,000 और इस साल है 22,600 तो मेरे हिसाब से जो इस साल का expected cut off रहेगा वो काफी increase that is 10 से 15 marks increase होने वाला है तो आप उसी हिसाब से अपना prepare करें देख लिए लब repeat करना है या फिर कोई different branch में भी या फिर private में भी ले सकते हैं और यार counseling के regarding कुछ भी question आपको आप comment section में जरूर करें मैं आप सारे comment पढ़ता हूँ और उसका reply भी देने कोशिश करूँगा अगर आपके कुछ जादा question है तो आप मुझे Instagram पे follow कर ले medicalinsider.official करके मेरे channel है मैं आपको link दे दूँँगा description में वहाँ से आप follow कर ले आपके जो भी question रहेंगे जो भी doubt रहेंगे मैं आपको वहाँ भी ज़रूर reply करूँगा आने वाली वीडियो में मैं आपको सब कुछ बताऊंगा A to Z admission आपको कैसे लेना है कौन कौन से document लाने है payment आपको किस form में करना है payment है क्योंकि DD form में करना रहता है तो सारी चीज़े A to Z आपको update करूँगा साल नया बनाना पड़ता है तो यह सब छोटी गलतिया ना हो इसके लिए मैं आपके लिए वीडियो बना दूँगा document वगए और भी admission process कैसे करना है तो चैनल को subscribe कर लो और जो भी आपके question वगए है आप comment section में ज़रूर डाले मिलते हैं सी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाब फिल्स